आप देख रहे हैं News 9 भारत रखे आपको सब से आगे नमस्कार आप देख रहे हैं News 9 भारत मैं हूँ आपके साथ अंजली देश और दुनिया की तमाम एहम खबरों पर आएए डालते हैं एक नज़र आजमगल एहरवला थाना अधियत संजय कुमार सिंग मैं हमरा उपनी रिच्छक राजीव कुमार सिंग वा उपनी रिच्छक प्रबाद चंद पाठक मैं हमरा द्वारा चेकिंग के दौरान अभ्यूद राम नराहन राजबर पुतर बिपत राजबर ग्राम पूरवा थाना अतरोलिया जनपत आजमगल आजया परजापती औरफ नकूँ पुतर पड़ुसुराम मंझारी थाना त्राबरबुर विकरम राजबर पुतर बिनोद राजबर गौरी पुलिया के पास से गिरफदार किया गया जामा तलासी में अभियुक्त राम दरायन राजबर के पास से एक तमंचा और एक जिन्दा कार्तूस 315 बोर अभियुक्त आजय परजापती उर्फ नक्कू के कबजे से एक तमंचा एक जिन्दा कार्तूस 315 बोर बरामद हुआ जिस हैं गिरपतार अभ्यूक्तों को जेल बेजा गया अभ्यूक्तों से पूश्टाच करने पर अपनी गलती की बार-बार माफ्थी मांगते हुए बताया कि हम तीने लोग काफी दिनों से एक साथ मिलकर चोरी कर रहे हैं चोरी से मिलने वाले समान को अजय के किराय के घर पर ही र अपनी सुरच्चा के लिए अपने पास तमन्चा वह कारतूस भी रखते हैं इसे मोटर साइकल से घूम फिर कर रात को हम लोग करते हैं जिनके पास से 2 तमन्चा 375 बोर दो जिंदा कार्थूस 300 पंद्र बोर एक मोटर साइकल मेंटर चोरी की जवरात साथ पायल वो मंगल का एक जोड़ा हाथ का कंगन, कान का एक जाला, एक टब्स, पिली धातू, चार अंगुठी पिली धातू, दो बिछुआ, सफेद, नाक का कील, दो गले का चेन, पिली धातू, जेवरात की कीमत, लगबद 1,25,000 रुपए, नगदी 34,370 रुपए, बरामत किया गया। पुलिस अदीक्षा काजमगण मोहदे द्वारा, अपरादियों, अपरादियों की विरुद्फ चलाय जा रहे है अभियान में, आज थाना एहरोला, पुलिस को, तीन शातित चोरों को गिरफतार करने में सफलता प्राप्थुई है, इनके नाम, राम नरायन राजबर्थ, थ चोरी की मोटर साइकल, चोरी के करीब सवा लाग के आभूशन, तथा 35,000 रूपए समान बेच करके कबाये हुए नगत बरामत हुए हैं, इनसे पुछताच से अग्यांत हुआ कि ये मोटर साइकल पर घूम कर रिखी किया करते थे, तथा रात में चोरियां किया करते थे, प कबजे से जो मोटर साइकल बरामत हुए है, वह थाना पौई से चोरी की पाई गई जिसके सम्मन में पूर से ही अभियोग पंजिकृत था, समत्विधिक कारवाई पूर कर इन्हें नयाले रवाना किया जा रहा है, इनके विरुत निमा नुसार गैंगस्टर वह गैंग पं अमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ न्यूस नाइन भारत पर, अब चाहूंगे इजाजत, नमस्कार